बिहार की राजनीति में देखिए कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। बिहार के मुखिया मुख्यमंत्री nitish kumar पूरे तरीके से देखिए परेशान चल रहे हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar को कुछ भी नहीं सूझ रहा है कि nda में रहे तो कैसे रहे, क्या करें कि बीजेपी वाले लोग जो उल्टा सीधा हरकत कर रहे हैं वो कैसे माने। आखिर देखिए मुस्लिमों का वोट बहुत दिनों से nitish kumar को मिलता आ रहा है। सेकुलर राजनीति को को लेकर nitish kumar बिहार की राजनीति में देखिए जाने जाते हैं और nitish kumar का दम जो है अब घूट रहा है। nda में पूरे तरीके से nitish kumar घुटन के साथ महसूस कर जो है nda में बने हुए हैं। nitish kumar nda को छोड़ना चाह रहे हैं। फिर से nitish kumar देखिए महागठबंधन इंडिया अलायंस में भागने के फिराक में लगे हुए हैं। nitish kumar को देखिए कुछ भी नहीं सूझ रहा है कि वो नरेंद्र मोदी के साथ रहे तो कैसे रहे। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का हिंदू स्वाभिमान यात्रा एक बड़ा बिहार में देखिए मुद्दा बना हुआ है। लगातार हिंदू स्वाभिमान यात्रा पर सवाल जो है वो खड़े हो रहे हैं। nitish kumar को जवाब देने में बन नहीं रहा है। पत्रकारों से मुखिया मुख्यमंत्री nitish kumar मुखातिब नहीं हो रहे हैं। कल जब उन्होंने देखा, आपने सुना nitish kumar को कि जब छठ घाटों का उन्होंने निरीक्षण करने जब nitish kumar पहुंचे थे तो उन्होंने बस एक शब्द में कहा था कि देखिए सब कुछ हो रहा है, सब धीरे धीरे हो जाएगा। मतलब साफ है कि धीरे धीरे देखिए सब हो जाएगा, जरूरी नहीं है कि हम नरेंद्र मोदी के साथ रहेंगे तभी ये काम होगा। खैर इन्होंने ये बात नहीं कहा था, लेकिन मन में सब कुछ चल रहा है। 28 अक्टूबर का वो दिन हमने आपको पहले ही खबरों में बताया है कि 28 अक्टूबर बहुत ज्यादा देखिए महत्वपूर्ण दिन है। 28 अक्टूबर nitish kumar बड़ा फैसला लेंगे। nitish kumar अपने तमाम सांसदों को फोन कर चुके हैं, तमाम विधायकों को फोन कर चुके हैं कि आइए 28 अक्टूबर को पटना आवास पे सबसे बैठक करेंगे, मिलेंगे। nitish kumar बड़ा फैसला 28 अक्टूबर को लेंगे। और बीजेपी भी देखिए, बीजेपी भी कहीं पहले से बीजेपी का खैर तो औपचारिक तौर पर ऐलान था ही कि 28 अक्टूबर को बीजेपी जो है बैठक करने जा रही है, लेकिन इसी बीच खबर सामने ये भी आ गई कि nitish kumar भी 28 अक्टूबर को बैठक करेंगे। तो मतलब ये साफ है कि nitish kumar पूरे तरीके से अब मन बना लिए हैं कि अब हम नहीं रह सकते, ये हिंदू मुस्लिम करते करते मेरा वोट बैंक गड़बड़ा जाएगा, फिर से हमको 43-45 सीटों पर सीमित नहीं रहना है, हमको आगे जाना है, आगे की ओर भागना है। अब हम 43-45 सीट पर जो है समझौता नहीं करेंगे। जिस तरीके से 2020 का विधानसभा चुनाव हुआ, सभी ने देखा कि nitish kumar के साथ क्या हुआ। nitish kumar के साथ बड़ा खेल हो गया।
खबर सामने चली कि चिराग पासवान को बीजेपी ने सेट कर दिया, nitish kumar को हराने के लिए बीजेपी ने दमखम लगवाया चिराग पासवान से। खैर फर्क तो दिखा, चिराग पासवान जो nitish kumar के सीट पर अपने कैंडिडेट को जिस तरीके से खड़ा कर किए 2020 के विधानसभा चुनाव में, फर्क तो दिखा, nitish kumar पूरे पीछे चले गए। लेकिन अब nitish kumar जो है फिर से वही गलती नहीं दोहराना चाहते हैं, फिर से तेजस्वी के साथ आ सकते हैं। देखिए बड़ी खबर बता रहे हैं, फिर से तेजस्वी डेप्यूटी सीएम बन सकते हैं, उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं और nitish kumar फिर से मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण कर सकते हैं। देखिए nitish kumar क्लियर है, कुछ भी नहीं बोलते हैं, चुपचाप शांति से सब कुछ कर देते हैं। सब पहले से nitish kumar का फिक्स प्लान रहता है, nitish kumar का प्लान जो है सब फिक्स रहता है। अब बस उनको औपचारिक ऐलान करना है। खैर बिहार में 4 सीटों पर उपचुनाव होना है और उपचुनाव के बीच खबर सूत्रों के हवाले से सामने आ रही है कि वो कोई फैसला नहीं लेंगे, 4 सीट पर सब कुछ हो जाएगा तब फैसला लेंगे। झारखंड में भी nitish kumar के साथ खेला हो गया, मात्र 2 सीटें दी गई। अब यह भी कहा जा रहा है कि उपचुनाव के बाद ही नहीं, झारखंड चुनाव के बाद nitish kumar खेला करेंगे। आखिर nitish kumar खेला करेंगे कब? 28 अक्टूबर को क्या तय होगा, क्या अंदर में बातें होगी, जो भी अपडेट होगा वो तो हम आप तक पहुंचाएंगे ही। बस एक दिनों का फासला है, समय है, एक दिन में क्या कुछ बिहार की राजनीति में होता है सारा अपडेट आप तक हम आप पहुंचाएंगे। वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक फॉलो करना ना भूलें। वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को जाकर जरूर सब्सक्राइब करें। खबरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।